India-England test series में अब तक तीन मुकाबले हो गए हैं, चौथा मुकाबला चल रहा है और यहाँ हमने देखा कि बहुत सारे खिलाड़ियों ने बहुत सारे Record बनाए, बहुत सारे Record तोड़, तोड़े और हम cricket में अक्सर यही देखते हैं कि कोई इंडिविजुअल खिलाड़ी कोई Record बनाता है, कोई Record तोड़ता है, एक टीम कोई Record बनाती है, लेकिन इस सीरीज़ में, इस मुकाबले में अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन दोनों ही टीमों ने मिलकर, यानी कि इंडिया और इंग्लैंड ने मिलकर एक अनोखा Record बनाया है और उस पर हम बात करेंगे क्योंकि ऐसा बहुत कम होता है और बहुत टाइम बाद हुआ है कि दो टीमों ने मिलकर एक बहुत बड़ा वर्ल्ड Record बनाया है।
बिल्कुल। बिल्कुल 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 दिव्यांशु, जिस तरीके से ये सीरीज घट रही है, मैंने शुरुआत में भी कहा था कि एक के मतलब ये ऐतिहासिक सीरीज बनती जा रही है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
पहले double century, back to back double century लगाई yashasvi jaiswal ने, उसके बाद हम देखते हैं कि और भी जो मतलब डेब्यू एक के बाद एक डेब्यू करे, बिल्कुल अश्विन ने Record बनाया है कि 500 500 विकेट का Record बनाया है।
बिल्कुल अस, अश्विन की बात कर लें, विकेट लिया इन्होंने, बिल्कुल 500 विकेट, बिल्कुल,
उसके साथ ये भी बनाया है कि एक हज़ार एक सौ विकेट इंग्लैंड के खिलाफ उन्होंने लिए और 1000 से ज़्यादा रन भी बना दिए।
और 1000 रन भी बना दिए, बिल्कुल।
मतलब Record पे Record बहुत आम बात हो गई अब सीरीज में। और एक और जो Record बनाया है इंडिया और इंग्लैंड ने मिलकर, वो ये है कि ये पहली सीरीज बन गई है अभी तक जो खेली गई है टेस्ट सीरीज, जिसमें सबसे ज़्यादा छक्के लगे हैं।
बिल्कुल।
एक बार स्टैट्स पे नजर डालते हैं कि कितने छक्के लग चुके हैं अभी तक इस सीरीज में। हालांकि अभी एक मुकाबला और खेला जाना है और अभी जो मुकाबला अभी चल भी रहा है।
बिल्कुल, अभी ये बिल्कुल बिल्कुल सीरीज ये पूरा खत्म नहीं हुआ है और इस सीरीज के खत्म होने से पहले इस सीरीज ने इतिहास रच दिया है। इतिहास के सबसे ज्यादा छक्के इस सीरीज में लग चुके हैं जो कि अभी चल रहा है।
बिल्कुल। और एक बार स्टैट्स पे हम नजर डाल लेते हैं।
बिल्कुल।
ये सीरीज आप देख रहे हैं कि 2024 में ये सीरीज खेली जा रही है इंडिया और इंग्लैंड के बीच में, जिसमें अभी तक 75 छक्के लग चुके हैं।
बिल्कुल।
इससे पहले बात करें 2023 में इंग्लैंड बनाम ऑस्ट्रेलिया 74 छक्के लग चुके थे। ऑस्ट्रेलिया बनाम इंग्लैंड पैंसठ छक्के 2013-14 की वो सीरीज थी।
बिल्कुल।
इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका पैंसठ छक्के 2019 की सीरीज। पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड उनसठ छक्के 2014 की वो सीरीज थी। और हाँ, यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि ये सारी सीरीज जो खत्म हो चुकी थी उनका ये फाइनल Record है।
बिल्कुल।
लेकिन भारत और इंग्लैंड की जो ये सीरीज, मौजूदा सीरीज जिसमें 75 छक्के अभी दर्ज हो चुके हैं, उसका एक चौथा मुकाबला अभी खेला जा रहा है जहां पे इंग्लैंड की बैटिंग चल रही है, उसके बाद इंडिया भी बैटिंग करेगी और उसके बाद अभी जो 75 छक्के हैं और भी बढ़ सकते हैं क्योंकि अगला मुकाबला भी खेलने, खेलने वाले खेला जाएगा।
वो चल रहा है अभी। बिल्कुल। बिल्कुल, और ये छक्के बढ़ेंगे ही क्योंकि बल्लेबाज बल्लेबाजी कर रहे हैं, चौके और छक्के की बौछार हो रही है। अमूमन हम देखते हैं टेस्ट cricket में कि पेशेंस का खेल है, सिंगल लेते हैं, बिटवीन the wicket run चुराते हैं, चौके से बातचीत होती है, लेकिन यहाँ पर छक्कों से बातचीत हो रही है और Record टूट गया।
बिल्कुल। हम्म।
और साथ ही साथ yashasvi jaiswal की हम बात कर रहे थे, back to back double century मारा उन्होंने, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, उन्होंने भी इस छक्कों के बीच अपना एक Record बना लिया, अपना एक Record चुरा लिया। उन्होंने इस सीरीज में अब तक ऋषभ सबसे ज्यादा छक्के लगाए, हाँ 22 छक्के अब तक लगा चुके हैं, 22 नहीं 23 छक्के अब तक लगा चुके हैं।
22 छक्के, बिल्कुल। मा-, माफ कीजिए 23 छक्के।
बिल्कुल।
इस सीरीज में सबसे ज्यादा छक्के भारत के स्टार सलामी बल्लेबाज yashasvi jaiswal ने लगाए, उनके नाम 23 छक्के हैं। अभी तक, अभी तक जितने मुकाबले खेले yashasvi jaiswal ने 23 छक्के उसमें लगा चुके हैं।
बिल्कुल ऋषभ,
उसके बाद अभी दोबारा जब बैटिंग करने आएंगे, फिर अगला मुकाबला खेलेंगे, तो एक्सपेक्टेशंस ऐसी हैं कि और जो है छक्के बन मारेंगे वो कहीं ना कहीं Record- बिल्कुल, इस सीरीज में मुझे लगता है कि जिस तरीके से दोनों ही टीमें खेल रही हैं, एक तरफ इंग्लैंड बैज़बॉल अपना रुख, उनकी तो शैली है, लेकिन जो शैली इंग्लैंड इंडिया की यंगस्टर्स ने दिखाई है कहीं ना कहीं वो ताबड़तोड़ वाली जो पारी खेलना, बैटिंग स्टाइल, Jaiswal का क्या, गिल का क्या, सरफराज खान का क्या, ध्रुव जुरेल का क्या, यहाँ तक कि बॉलर्स आके कुलदीप यादव, बुमराह, उन्होंने भी सिक्स हिटिंग जो पावर दिखाई है, कहीं ना कहीं मुझे लगता है अब ये डीएनए में कहीं ना कहीं घुस चुकी है इंडिया की इंडियन की इंडिया की टेस्ट टीम के अंदर।
बिल्कुल, अभी और आगे तक जा सकते हैं। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, लेकिन इन तेईस छक्कों को हल्के में मत लीजिए क्योंकि ये बहुत महंगे छक्के हैं। क्योंकि हम बात करें तो इन्होंने Record बनाया है एज एन इंडिविजुअल भारतीय क्रिकेटर के रूप में, क्योंकि 2008 में वीरेंद्र सहवाग ने 22 छक्के मारे थे एक सीरीज में नहीं, एक कैलेंडर ईयर में, यानी कि एक साल में ऋषभ बनाए थे उन्होंने।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल,
और इन्होंने मात्र एक सीरीज, अभी एक सीरीज भी खत्म नहीं हुई, चौथा मुकाबला चल रहा है, एक इनिंग में बल्लेबाजी की उन्होंने, एक इनिंग बची हुई है और अभी तक तेईस छक्के उन्होंने लगा चुके हैं। तो कम 2008 में ऐसा किया था, पूरे एक साल में वीरेंद्र सहवाग ने उनका भी Record तोड़ के ऊपर आ चुके हैं।
एक कैलेंडर ईयर में, बिल्कुल।
बिल्कुल, और एक सीरीज भी नहीं खत्म हुई उससे पहले ये करते हैं, क्योंकि बहुत बड़ी बात है ये।
और जो व्यूअर पहले से cricket को फॉलो करते हैं, देखते होंगे पुराने समय में अगर वीरेंद्र सहवाग खेलते थे तो सब जानते हैं कि वीरेंद्र सहवाग किस शैली के खिलाड़ी थे।
बिल्कुल। बिल्कुल, तुलना भी होती है दोनों की आजकल।
बिल्कुल, जिस तरीके वो भी ओपनिंग करते थे, Jaiswal भी ओपनिंग करते और जिस तरीके से सहवाग का एक मतलब उनका ट्रेडमार्क बना हुआ था, सेट था कि कहीं ना कहीं वो जो ओपनिंग करते हैं, पहली बॉल जो फेस करते थे वो चौके के साथ ही खाता खोलते थे, अपना भी और टीम इंडिया का भी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
उसी तरीके से कहीं ना कहीं इंटेंट वो Jaiswal में भी नजर आता है। जिस तरीके से हम बात करें इस सीरीज में किसी को एक्सपेक्टेशंस नहीं रही होंगी, जिस तरीके से सिक्स हिटिंग की एबिलिटी जो बोली जाती है, हमेशा से बात होती थी ऑस्ट्रेलिया के पास वो पावर रहती है कहीं ना कहीं, न्यूजीलैंड जो मतलब बाहर की फॉरेन कंडीशंस वाले खिलाड़ी है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका, उन खिलाड़ियों से आप एक्सपेक्टेशंस रखते थे कि लंबे लंबे छक्के लगाएंगे और Record बनाएंगे, और आप नीचे के Record देखेंगे भी तो उन्हीं टीमों का जो है राज चल रहा था।
बिल्कुल, और वही हमने Record में देखा भी है।
ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड की शायद वो सीरीज थी जिसमें सबसे ज़्यादा छक्के लगाए गए थे, लेकिन अब इंडिया ने दिखा दिया है कि इंडिया वाले कहीं किसी से भी कम नहीं है किसी भी उसमें।
हाँ, एसेज में हुई थी 2023। बिल्कुल। बिल्कुल, और अनोखा Record बना दिया है India-England ने मिलकर भी, इंडिविजुअल yashasvi jaiswal ने भी।
बिल्कुल।
तो अपनी राय दीजिए इस छक्कों के टूर्नामेंट में जो Record बना है।
और आपको क्या लगता है इस सीरीज के खत्म होने से पहले कितने छक्के जो इस सीरीज में और लग सकते हैं?
बिल्कुल, वो भी कमेंट में बताइए। बिल्कुल, वो भी कमेंट में बताइए। और जाते जाते toofan sports को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए।